स्वागत है दोस्तों आपका Anees health यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे switch 200 हंड्रेड tablet के बारे में। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल के बटन को ज़रूर दबा दें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जान लेते हैं switch 200 हंड्रेड tablet के बारे में सारी जानकारी। दोस्तों switch 200 हंड्रेड tablet ये तो अल्केम कंपनी का ब्रांड है और कंपनी ने इस टैबलेट के अंदर सेफोडॉक्सिम प्रोक्सेटिल 200 mg में डाला हुआ है और ये शेड्यूल एच वन ड्रग है और ये 10 गोली के पैक में मार्केट में अवेलेबल है। 10 गोली के प्राइस की बात करें तो वन एटी फोर रुपीज़ इसकी प्राइस है। चलिए इसकी यूजेस साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। दोस्तों यूजेस साइड इफ़ेक्ट देखने से पहले आपको बता दूं, अगर आप इस टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं तो अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। इसकी यूजेस की अगर हम बात करें तो ये अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन, उसी के साथ साथ आ, सर्दी, खांसी, खोखला, इसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। और रिस्पिरेटरी ट्रैक के जो भी इन्फेक्शन है उसमें आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कान दुखने में, कान के इन्फेक्शन में, मुंह के इन्फेक्शन में। दोस्तों उसी के साथ साथ इस टैबलेट का इस्तेमाल गले की खराश में भी किया जाता है। उसी के साथ ज़ख्म जल्दी भरने के लिए, जलने कटने के टाइम पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। जब अगर कोई ज़ख्म आपकी जलने की वजह से हो गई हो और वो जल्दी ठीक नहीं हो रही है तो उस टाइम पर भी आप switch 200 hundred tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। इसको आप यूरिनरी ट्रैक के इन्फेक्शन में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, यानी कि मूत्र मार्ग से होने वाली जो भी परेशानी है उसमें भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ साथ आपको बता दूं, यह है तो बैक्टीरिया को किल करता है। हार्मफुल बैक्टीरिया जो अपनी बॉडी में होते हैं उसको ये किल करता है। आइए इसके अब साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। इसके साइड इफ़ेक्ट की अगर हम बात करें तो नौशिया हो सकती है, वोमिटिंग हो सकता है, यानी कि उल्टी होना, दस्त लगना, सिर चकराना, हलक का सूखना और स्किन पर रैशेस वगैरह हो सकते हैं। अगर आपको ये साइड इफ़ेक्ट या इसके अलावा कोई और साइड इफ़ेक्ट नज़र आते हैं तो आप स्विच टैबलेट का इस्तेमाल करना बंद कर दें और अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर ले लें। इसके डोज़ की अगर हम बात करें तो अडल्ट पर्सन में इसको आप two time in a day दे सकते हैं, यानी कि दिन में से दो बार इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसी के साथ साथ दोस्तों आपको बता दूं, डोज़ के सिलसिले में आप है तो अपने डॉक्टर की सलाह भी ले सकते हैं। डॉक्टर के कहने के मुताबिक आप इसका डोज़ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था एक छोटा सा review switch 200 hundred tablet के बारे में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। और आप कौन सी वीडियो देखना चाहते हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे इस वीडियो को फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में कोई नई जानकारी के साथ।